कि नमस्कार माहस्लामों दिन खान आप देख रहे हैं प्रहाट टाइम्स एक तरफ दुनिया नए साल यानि 2019 का जस्न मना रही है तो वहीं बॉलिवूट के लिए 2019 की सुरुवात में ही बुरी खबर आई है जी हां लंबे समय से बिमार चल रहे से 80 वर्षिये कादर खान का निधन हो गया है एक जनवरी को निधन हुआ है कादर खान का पिछले कई दिनों से अस्पताल में भरती थे उन्हें लंबे समय से सांस लेने में तकलीफ हो रही थी इसलिए डाक्टर उन्हें नियमित वेंटिलेटर और भी पी एपी वेंटिलेट पर रख रहे थे कादर खान का दिमाग भी काम करना बंद कर दिया था कादर खान को प्रोगेशिव सुप्रा निक्लियर पालसी डिस आउडर नाम की बिमारी थी आखिरकार कादर खान को अपनी जिन्दगी की आखरी सांस एक जनवरी को कनाड़ा में ली कादर खान का अंति राजेस खन्ना के फिल्म रोटी के लिए डायलॉग भी लिखे थे उस जमाने में कादर खान को लेखत के तौर पर एक लाख बीस हजार रुपे मिले थे जो उस जमाने में बहुत बड़ी राशी थी कादर खार अपने फिल्मी सफर के दवरान राजेस खन्ना अमिताफ बच्चन जितेंद्र के साथ काम कर चुके हैं जिनमें राजेस खन्ना की महा चोर छैला बाबू धरम काटे 50-50 और अमिताफ की कुली देश प्रेमी सुहाग तो वही जितेंद्र की हिम्मत वाला सरफरोस फर्ज और कानूल जैसे फिल्मों में डायलाउग और पाठ कथा भी लिखी थी उनकी ज्यादा फिल्में गोविंदा के साथ ही जो सूपर हिट कामेडी के तौर पर जानी जाती थी कादर खान का जन्व 11 दिसंबर 1937 को काबूल में हुआ था एक जन्वरी सन 2019 को इस दुनिया को कादर खान ने अलविदा कह दिया हम आपको कादर खान की कुछ फिल्मी जलकियों के साथ छोड़ जाते हैं तो देश और दुनिया की तमाम ख़बरों को जानने के लिए देखते रहे प्रहा टाइम्स लग यह कुना पकड़ा हुआ से अ तुम हुआ सा पकड़ो कहींची कैची नहीं लाएं सरकार अच्छ वो भी हम लाएं कहां सा आगे पता निए उद्गाडन कराने के लिए रेड़ी अहां जी बजाओ तायले क्या भगवान मैंने तुछ से कहा था माशुका घदार मत देना मालिक इमांदार मत देना तुनों दोनों गड़बल कर दिया ना ये क्या माली के एक पैसा कमानी नीदेदाए देख जैब खाली है मेरी कानी फिर से लिग ना मैं आगे मिलता हूँ